हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे ITBP Constable Driver के लिए 545 पोस्ट पर जो आपका भर्ती जारी किया गया है, इस भर्ती के फिजिकल टेस्ट के बारे में। देखिए दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस के दौरान ITBP Constable Driver भर्ती का सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट यानी कि पीटी, पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही होने वाला है। तो दोस्तों आपका फिजिकल टेस्ट कब से शुरू होगा इसके बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। इसके अलावा दोस्तों इसके पीटी पीएसटी के अंतर्गत क्या-क्या होने वाला है, कितने मीटर का रनिंग होगा, कितना हाई जंप, कितना लॉन्ग जंप होगा, इसके अलावा हाइट वेट चेस्ट कितना मेजरमेंट होगा, इसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या होगा, इसके बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे। और देखिए दोस्तों ITBP Constable Driver की जो भर्ती है, अगर अभी तक आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं तो इसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों इस भर्ती के अंतर्गत आपका कंपटीशन काफ़ी कम रहने वाला है। देखिए दोस्तों इस वैकेंसी में कंपटीशन आपका काफ़ी कम है, क्योंकि इसमें हेवी मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस आपसे मांगा गया है, जो कि काफ़ी कम स्टूडेंट के पास होता है। अगर दोस्तों आपके पास है तो डेफिनेटली इसका फॉर्म अप्लाई कीजिए, काफ़ी कम नंबर पर आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं, अगर आप इसका फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं या फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो फिजिकल टेस्ट इसका कब से होगा इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए दोस्तों ITBP Constable यहाँ पे ड्राइवर की जो भर्ती है 545 पोस्ट पर, इसकी फिजिकल टेस्ट की बात करें तो दोस्तों आप मान के चलिएगा इसका फिजिकल टेस्ट जनवरी या फरवरी 2025 में शुरू होगा, क्योंकि देखिए दोस्तों अभी तो इस भर्ती का फॉर्म आपका 6 नवंबर तक चलने वाला है। 6 नवंबर 2024 तक दोस्तों इसका फॉर्म अभी अप्लाई आपका होगा, लास्ट डेट आपका 6 नवंबर 2024 है। तो इसलिए दोस्तों इसकी फिजिकल जो है जनवरी या फरवरी 2025 में ही शुरू होगा, क्योंकि अभी आप सभी को पता होगा दोस्तों कि आईटीबीपी के तरफ से कांस्टेबल जो ट्रेड्समैन है इसका फिजिकल दोस्तों कंडक्ट कराना है। इसके अलावा दोस्तों कांस्टेबल किचन सर्विस का आपका भर्ती आया था आईटीबीपी का, इसका भी फिजिकल अभी कंडक्ट कराना है। इसके अलावा दोस्तों एनिमल जो ट्रांसपोर्ट है इसका भी अभी आपको फिजिकल कंडक्ट कराना है। तो पहले ट्रेड्समैन का होगा, उसके बाद कांस्टेबल किचन सर्विस का, उसके बाद एनिमल ट्रांसपोर्ट का, उसके बाद ही दोस्तों आपका कांस्टेबल ड्राइवर का फिजिकल शुरू होगा। तो दोस्तों ये फिजिकल जो कांस्टेबल ड्राइवर का आपका फिजिकल है ये दोस्तों पूरा उम्मीद रहेगा मैक्सिमम जो चांस है आपका जनवरी के लास्ट वीक से या फरवरी से दोस्तों आपका शुरू होने की, क्योंकि अभी दोस्तों जो आपका कांस्टेबल ट्रेड्समैन का है या किचन सर्विस का है ये सभी फिजिकल दोस्तों आपका दिसंबर 2024 में आपका होने वाला है, दिसंबर 2024 में शुरू होगा। तो दोस्तों इसी से आप समझ सकते हैं कि कांस्टेबल ड्राइवर के फिजिकल टेस्ट होने में अभी आपके पास समय काफ़ी है, ज़्यादा आपको समय अभी मिलेगा, क्योंकि इसका फिजिकल जनवरी फरवरी 2025 में ही होने की पूरी उम्मीद रहेगा, उसके पहले इसका फिजिकल नहीं होने वाला है।
अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं कि आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन का जो पीटी पीएसटी है इसमें क्या क्या होगा, यानी कि पीटी पीएसटी का जो डिटेल्स है इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें फेज वन के अंतर्गत आपका पीटी होगा और उसके बाद दोस्तों आपका पीएसटी होगा। दोस्तों आपका पीएसटी के अंतर्गत हाइट, वेट और चेस्ट मापा जाएगा। और जो फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट है इसकी बात करें तो इसमें दोस्तों आपका जो है 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा साढ़े सात मिनट में। तो अगर आप इसके फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं तो इसी के अकॉर्डिंग आपसे भी तैयारी कीजिए अपना। 1.6 किलोमीटर का रनिंग साढ़े सात मिनट में होगा, ग्यारह फीट का लॉन्ग जंप आपका होगा और साढ़े तीन फीट का हाई जंप आपका होगा। तो ये दोस्तों आपका पीटी के अंतर्गत होने वाला है और ये जस्ट एक क्वालिफाइंग आपका नेचर है, यानी कि इसे केवल आपको पास करना है। इसमें किसी भी तरह के नंबर आपको no marks will be awarded, कोई भी नंबर आपको नहीं मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे पीएसटी के अंतर्गत आपका क्या क्या होगा इसके बारे में यहाँ पे देख लीजिए कि हाइट, वेट और चेस्ट इसमें कितना चाहिए। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, आईटीबीपी कांस्टेबल ड्राइवर भर्ती 2024 के लिए अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं और इसके दोस्तों अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इसके रिटन एग्जाम के लिए बेस्ट बुक आपका होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। देखिए दोस्तों, चक्षु पब्लिकेशन के तरफ से आईटीबीपी कांस्टेबल ड्राइवर के लिए ये एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें 50 प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिल जाएगा। और देखिए दोस्तों, जो इसके एग्जाम के सिलेबस है उस सिलेबस के आधार पर जो है प्रैक्टिस सेट को तैयार किया गया है। जिस तरह से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं उसी टाइप के प्रश्न आपको इस प्रैक्टिस सेट में देखने को मिल जाएंगे। और जितने भी प्रैक्टिस सेट है सभी का सॉल्यूशन एंड आंसर सभी कुछ आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगा। तो इस बुक के माध्यम से आप सभी अपना आईटीबीपी कांस्टेबल ड्राइवर भर्ती की तैयारी कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों इसके परचेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हाइट की बात करें कि हाइट कितना मेजरमेंट होगा आपका, तो 170 सेंटीमीटर हाइट मापा जाएगा। चेस्ट आपका 80 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर आपको फुलाकर 85 सेंटीमीटर करना होगा। और इसके अलावा दोस्तों जो हिल एरिया से बिलोंग करते हैं इन सभी स्टेट या कम्युनिटी से, तो आपको हाइट में यहाँ पे छूट दिया गया है, आप सभी के लिए ये हाइट का डिटेल्स रहेगा। बाकी जो लोग हैं, बाकी जो कैंडिडेट है उनका 170 सेंटीमीटर है। और इसमें दोस्तों केवल मेल कैंडिडेट का ही भर्ती है, इसलिए केवल मेल कैंडिडेट का ही डिटेल्स दिया गया है, फीमेल का भर्ती इसमें नहीं है। और वेट दोस्तों आपके हाइट एंड एज के अकॉर्डिंग मापा जाएगा। तो ये दोस्तों आपका पीटी पीएसटी के अंतर्गत होने वाला है। और पीटी पीएसटी जब दोस्तों आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो आप सभी यहाँ पर देखेंगे। जो आपका नेक्स्ट प्रोसेस होने वाला है वह फेज टू होगा। और फेज टू में दोस्तों आपका रिटन टेस्ट होगा हंड्रेड मार्क्स का। और इसके सिलेबस की बात करें तो दोस्तों इसमें साठ नंबर का आपका ट्रेड का क्वेश्चंस रहेगा, मोटर ट्रांसपोर्ट रिलेटेड जो है साठ नंबर का प्रश्न रहेगा।
तो दोस्तों ये इसका एग्जाम का सिलेबस है और इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी भी करना है। और देखिए दोस्तों इसमें कट ऑफ जो है आपकी काफ़ी कम जाने वाला है। इसके पीछे रीज़न ये है कि इसमें काफ़ी कम स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं और हेवी मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस है तभी जाकर आप फॉर्म अप्लाई कर पाइएगा। तो दोस्तों अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि अभी फॉर्म अप्लाई का लास्ट डेट आपका 6 नवंबर 2024 है। 545 आपका टोटल पोस्ट है, कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपके पास समय है, फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, इसमें ज़्यादा कंपटीशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। और जॉब भी आपका काफ़ी अच्छा है, ड्राइवर का जॉब है, लेवल थ्री का पेमेंट आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों आप, आपके लिए बेस्ट वैकेंसी होने वाला है अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो। I hope आप समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।